इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है खबर ये है कि बिहार के पूर्व डिप्टी सीम रहे शुशிल कुमार मोदी का आज निधन हो गया है 72 साल की उमर में शुशील कुमार मोदी ने दिल्ली एमस में आखरी सांस लिये आपको बता दे कि शुशिल कुमार मोधी कैंसर से पीडित थी 40 दिन पहले उन्होंने कैंसर के बारे में जानकारी दी थी 77 सक्री राजनीत से सन्यास की घोस्रा की थी आपको बता दे कि शुशिल कुमार मोधी 11 साल तक लगभग बिहार के डिप्टी सीम रहे हैं भाजपा के पूरुएधा नेताओं में से एक थे भाजपा को आज जिस कद़ पर पहुंची है भाजपा बिहार में उसे बढ़ाने में सुशिल कुमार मोधी का बहुत बड़ा योगदान था आपको बता दे कि बिहार की राजणीती छोड़ने के बाद दिसमबर 2020 में उन्हें भाजपा ने राजसभा में भेजा था और जहां वो केंद्र की राजणीती कर रहे थे तो फिलाल आपके से देखते हैं इस खबर को कॉमेंट बॉक्स में जरू बताना और पेज को फॉलो करना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुन में भूलना धन्यवाद